गरीब घर में भी पैदा हुआ करोड़पति बन रहा है। वो आलू टमाटर भी बेच रहा है ना, तब भी वो उसके ये है कि मैं फॉर्चूनर में घूमूंगा या एसी में चलूंगा, हवाई जहाज में खड़े चलूंगा। अब बहुत लोग ऐसे होंगे ना, उनके पास करोड़ों की प्रॉपर्टी होगी तो भी सोचेंगे अरे ये हमारी औकात से बाहर है, अरे हमको ये सोचना ही ना चाहिए, ऐसे सपने देखने ना चाहिए जिसको हम पूरा ना कर पाए। तो वो निगेटिवता, निगेटिव एनर्जी से भरा हुआ एक व्यक्ति है जो नकारात्मक बातें करेगा। तो अब तो ये कर्म का सिद्धांत बेकार हो गया आपका कि इतने सारे लोग को मार के, हैं, बिल्ली सौ चूहे खा के हज को चली, वो वाला कहानी नहीं है। इतने सारे अपराध को करके बढ़िया आराम से जीवन जी रहा। तो ये ज्योतिष के माध्यम से भी हो सकता है। सरकार में एक ज्योतिष की पोस्ट हो ना, तो आधे क्रिमिनल रुक जाएंगे।
हम्म।
हमको पहले ही पता चल जाएगा यार ये चोर आदमी है, इसको चार डंडे और मारो। इतना विनाश हो चुका होगा, मानवता का इतना ह्रास हो चुका होगा, कुछ सरवाइव करने के लिए बचेगा नहीं।
कि कुछ भी नहीं रहेगा।
कोई पत्थर किसी पे इफेक्ट नहीं डालता। अगर पत्थर पहनने से ही बहुत लोग करोड़पति बन जाते, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अभाव से ग्रसित हैं।
हम्म।
किसी भिखारी को पकड़ लाओ, उसमें सब नीलम पत्थर और पुखराज हीरा पन्ना सब पहना दो जो लग रहे हो।
हम्म।
फिर पब्लिक फिर से सिमटती जाएगी, फिर हिंदू हिंदू जो है किसी एक कोने में समेट जाएगा। ऐसे जीवन में अगर कुछ अगर पाना है आपको तो बिल्कुल प्लानिंग से करिए और एक प्लानिंग से करिए, उसको सतत करते रहिए, सफल हो जाएंगे निश्चित रूप से। जब आपका लगन है ना, और लगन वो जुनून बन जाएगा ना, और जुनून आपका जब जुनून आपका जब पागलपन बन जाएगा ना, वो आपकी सक्सेस है। मतलब आप किसी भी व्यक्ति का तीन महीने आगे तक का भविष्य बता देंगे।
अच्छा।
भाग्य सर्वत्र फलित, नाचा विद्या नाचा पौरुषम। भाग्य ही फलित होता है। फिर जब भाग्य जब फलित होता है तो ना विद्या काम में आती है ना पौरुष काम में आता है। पौरुष तो भीम का था, कितना पौरुषवाना व्यक्ति था, दुर्योधन को हरा दिया, साधारण ना समझिए।
हम्म। हेलो गाइस, मेरा नाम सिद्धार्थ है और आप देख रहे हो न्यूज़ एओटी का एक Podcast शो, जिसमें हम आपके लिए कुछ वैल्यू ऐड करने की कोशिश करते हैं ताकि आप Podcast से कुछ सीख सको। हम ऐसे गेस्ट लाते हैं जिससे आपको कुछ सीखने को मिले, आपके लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड हो। इसी सिलसिले में हमने एक ऐसे गेस्ट को बुलाया है जिन्होंने पीएचडी कर रखी है astrology में और कई वर्षों के अनुभव के साथ उन्होंने ऐसे कई प्रेडिक्शन भी किए हैं जो आज वर्तमान में सच हो रहे हैं। तो चलिए आइए मिलते हैं बृजेंद्र आचार्य जी से। आचार्य जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे Podcast शो में आने का।
नमस्कार। जी।
आ, बृजेंद्र जी, जब मैं आपके बारे में मैंने जब देखा, क्योंकि आप आपने प्रेडिक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हो अपने शहर में भी और सोशल मीडिया के माध्यम से बाहर भी, तो आप हमें बताएँ कि जर्नी कैसे आपकी इस फील्ड में जर्नी कहाँ से स्टार्ट होती है?
बचपन में ही स्टार्ट हो गई थी, लगभग मैं उस समय 10 वर्ष का था। तो बगल में एक हमारे अंकल जी रहते थे, तो वो उनको astrology का अच्छा ज्ञान था, आरआई थे वो।
जी।
तो वो जब कमरे जब वो अपना काम करते थे तो वो हमको बैठा लेते थे। तो वो जब कुंडलियाँ वगैरह बनाते थे या तो फिर हमारा इंटरेस्ट बढ़ने लगा उस पर। ये क्या करते हैं, फिर वो हाथ देख देखते थे, जैसे ग्राहक आते थे उनके पास कई लोग मिलने के लिए, तो वो उससे फिर इंटरेस्ट बढ़ने लगा फिर मेरा।
हम्म।
फिर मुझे इंटरेस्ट वो कि यार लकीरों में क्या होता है, मतलब ये लकीरें जो होती हैं, मुझे ऐसा लगता था उस समय भी जब मैं 10 वर्ष का था, तो मुझे ऐसा लगता था कि ये मुट्ठी बांधने से बनती हैं ये लकीरें।
हम्म हम्म।
कोई भी चीज़ है बहुत समय तक बंद है तो वो उससे बन जाती हैं। लेकिन दिमाग में था कि यार मुट्ठी बांधने से बन जाती है, तो ये जो मेरी बीच वाली भाग्य रेखा थी वो एकदम खड़ी थी। ये रेखा तो नहीं बननी चाहिए, जीवन रेखा ठीक है बन जाए, ये मस्तिष्क रेखा बन जाए, हृदय रेखा बन जाए, पर ये भाग्य रेखा जो सीधे है इसको तो बनना नहीं चाहिए, और बहुत गहरी है मेरी भाग्य रेखा। तो मुझे लगा कि कुछ है इस पे। आ, हाँ हाँ, 10 साल की उम्र में, मैं 10 साल का था।
मतलब ये आपको 10 साल की एज में ही?
अच्छा, उस समय फिर वो जो किताबें थी तो वो आ, कुछ देते थे कि भाई पहले ये पढ़ो फिर ये पढ़ो, स्टेप बाय स्टेप। छोटी-छोटी किताबें थी, 20-25 रुपए वाली आती थी उस समय, छोटी-छोटी, वो देते थे। कुछ चीज़ें सिखाते थे बैठा के, बताते भी थे कि ये जीवन रेखा है, ये मस्तिष्क रेखा है, ये ये रेखा है, ये क्रॉस है, इसका ये मतलब है, ये नक्षत्र है, ये जल चिन्ह है, बहुत सारी मतलब 14 ये जो रेखाएं हैं, 14 रेखाएं हैं, और इस पे हाथ पे नवग्रह भी होते हैं, 42 प्रकार के कुल टोटल चिन्ह होते हैं, ठीक है।
हम्म।
तो इनके इन, इनके विषय में बताते थे, है ना। और ये 42 प्रकार के जो चिन्ह हैं, ये प्रकार के नक्षत्रों को भी इंगित करते हैं। तो इनकी संख्या मूल रूप से देखा जाए तो मैं 27 मानता हूँ, जो मेरा रिसर्च है, ठीक है। 42 होते हैं, लेकिन जो मेरा रिसर्च है कि 14 रेखाएं हैं, बयालीस सत्ताईस या 28 प्रकार के चिन्ह होते हैं बस।
अच्छा।
और जब ये कभी अच्छा, जो बहुत लोग प्रश्न कुंडली अच्छा देखते हैं, तो हस्तरेखा में भी प्रश्न कुंडली है ब्रह्म स्थान से।
प्रश्न कुंडली क्या होती?
प्रश्न कुंडली में जैसे रैंडम जो प्रश्न किया जाता है उसको रैंडम देखते हैं, चलित कुंडली, तो उससे प्रश्न निकलता है। या आप जिस जिस किसी विषय में पूछ रहे हैं तो उससे संबंधित उत्तर निकल के आता है वो, है ना।
हम्म।
कुंडली में भी ऐसे हस्तरेखा में भी होती है।
अच्छा।
अच्छा, बहुत लोग मंत्र से भी देखते हैं, जैसे कुछ लोग वराही साधना होती है, उस उसके माध्यम से भी बहुत लोग देखते हैं हस्तरेखा। तो उसमें क्या रहता है, वो देवी का जब वो सिद्धि रहती है, करीब 6 महीने में सिद्ध हो जाती है देवी।
हम्म।
तो उससे भी मंत्र पढ़ के वो उम, 7 बार मंत्र पढ़ते हैं और हाथ जब टच करते हैं, तो उस विषय के भूत भविष्य के बारे में जानकारी आ जाती है और भविष्य के विषय में 3 महीने आगे तक की जानकारी आती है उसमें।
हुँ, हुँ।
मतलब आप किसी भी व्यक्ति का 3 महीने आगे तक का भविष्य बता देंगे।
अच्छा। मतलब अगर आपने सिद्धि प्राप्त कर ली है, तो आप किसी व्यक्ति का हाथ टच करके भी उसका
सिद्धि प्राप्त कर ली है तो। हाँ। हाँ, वो जब आएगा उस संपर्क में तो 3 महीने तक आगे तक का भविष्य बता सकते हैं।
हाँ।
फिर मुझे लगा इसके अलावा भी सीखना चाहिए, तो फिर मैंने फेस रीडिंग भी सीखी। तो फेस रीडिंग भी हमको ये लगा कि इससे बहुत कुछ और भी गहराई से प्राप्त किया जा सकता है, जाना जा सकता है किसी के बारे में।
हुँ। हुँ।
और फिर फेस रीडिंग से फिर ज्योतिष में भी घुस गए, उसमें और मज़ा आने लगा। फिर मेरे को मज़ा आने लगा इसमें।
हुँ। इस फ़ील्ड में मज़ा आने लगा।
मज़ा क्या रहता है कि जब आप उस समय जब मैं छोटा था उम, 12-13 साल का बच्चा किसी का हाथ देखेगा तो लोग मज़ाक ही करेंगे। तो कहते हैं अच्छा जब किसी को टाइम पास करना होता था अच्छा-अच्छा इधर आओ थोड़ा-सा देखो मेरा हाथ, कुछ बताओ, मज़ा लेने के लिए।
हाँ।
लेकिन चूँकि मैं उस समय जो पढ़ रहा था, पूरे मनोयोग से पढ़ रहा था और बच्चों आपको पता है जो बच्चे रट लेते हैं तो फिर वो बहुत कंठस्थ होता है उनको, है ना?
और और बच्चों के अंदर ना क्या बहुत जिज्ञासा होती है, वो वो पूछते हैं, उनके अंदर कोई वो नहीं होता है कि कौन छोटा है, कौन बड़ा, वो हर व्यक्ति से नॉलेज ग्रैब करने की कोशिश करते हैं।
एक जिज्ञासा भी रह जिज्ञासा भी रहती है। है ना? हाँ। हाँ, और उस समय अच्छा उस समय मेरे को सीखना ही था, कुछ मिलता तो था नहीं कि ना तो मैं पैसे के लिए कर रहा था कि चलो मैं किसी का हाथ देखूँगा क तो मुझे पैसा मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं। लोग हमको मज़ाक समझते थे और मज़ाक ही करते थे समझ लीजिए। फिर हम इस पे आगे बढ़ते गए, लेकिन जब चीज़ें लोगों के साथ घटना होने लगी, वो 2-4 साल बाद सच होने लगी, तो उनको ये लगा कि ये बच्चा कुछ जान रहा है, कुछ गुप्त चीज़ें जान रहा है और ये बहुत सटीक हो रहे हैं इसकी भविष्यवाणियाँ। अच्छा एक चीज़ और हुई, मेरे को क्या हुआ कि एक बार करंट लग गया पेट पे। मेन लाइन की क्या था कि हम लोग जहाँ किराए के मकान पे पहले रहते थे, तो पढ़ने के लिए शहर स शहर में गए तो वहाँ किराए का मकान था, तो वहाँ तार की केबल थी। मेन लाइन वाली, है ना? तो वो छत से निकली हुई थी, बीच छत छत से। मतलब ऊपर खंभा जो था ना और बीच में छत, पूरा टच नहीं होता था तार से, तो वो कुछ हिस्सा बचा हुआ था। तो वहाँ क्या था कि हमारी स्कूल भी थी उधर, तो मैं अपनी स्कूल को देखने के चक्कर में उधर गया तो मेरे मैं मेन जो लाइन होती है, वो करंट मेरे को लगा। ठीक है? हाथ पे लगा, तो मैं गिर गया, फेंक दिया उस करंट ने, तो गद्दा बिछा हुआ था, तो वो उस पे मैं गिरा। गिरने के बाद झटका टाइप का लगा मेरे को एक प्रकार से बहुत भयानक तरीके से झटका लगा। गिरने के बाद मैं बहुत देर तक पड़ा ही रह गया, लगभग 15-20 मिनट, वहाँ कोई था भी नहीं, ठीक है? वहाँ बच्चों को जाने नहीं देते थे चूँकि मैं चला गया, कोई ध्यान नहीं दिया।
अब वो पानी लेने गए थे, मैं उधर चला गया, वो करंट लग गया और यहाँ मैं बेहोशी की स्थिति में पड़ा हूँ, कोई देखने वाला नहीं है। और करंट ने फेंक दिया, चपकाया नहीं, फेंक दिया, गद्दे पे भी गिरा।
फेंक दिया।
के बाद मैंने देखा कि मुझे सपने में बहुत सारी चीज़ें आने लगी।
अच्छा।
मैं 13 साल का था, तो मुझे सपने में आने लगी एक देवी और वो बताती थी कि जैसे किसी की उँगली बड़ी है पैर की, तो बताती थी उसका ऐसा स्वभाव होगा, ठीक है। अच्छा तो मुझे सपने में मज़ा आने लगा, वो बहुत सारी चीज़ें सपने में बताती थी और फिर गायब हो जाएँ, ज़्यादा देर तक सपना नहीं आता था। कभी अ, ऐसा समझ लीजिए कि अगर रात में 2 बजे से आया, 2 बजे से 4 बजे के बीच में मेरे को सपना आता था और वो फिर जैसे ही बीच में जैसे जग जाता तो फिर नहीं आता था।
हुँ।
मतलब बिना कड़ी टूटे, कभी आधे घंटे के लिए, कभी 1 घंटे के लिए ऐसे चलता था। लेकिन कंटिन्यू सपने आने लगे उन देवी के। वो फिर मैंने पता किया कि भई कई लोगों से पहले तो मुझे नहीं समझ में आया। फिर जब मैंने ट्राई किया उनकी बातों को, जो बताती थी और जैसे-जैसे 13 साल।
उस वक़्त आपकी एज लगभग कितनी रही होगी? अच्छा, 13 साल।
हाँ, 13 साल थी। 13 साल की उम्र में जो वो मुझे सपना आता था, वही मैं दूसरों को बताता था, ठीक है?
हुँ।
मतलब ये नहीं बताता था कि वो सपने में मैंने देखा है।
सपने में देखा है।
हाँ, ये नहीं सप और देवी के विषय में भी मैंने किसी को बताया नहीं।
हुँ।
क्या करता था कि कि जैसे कोई की नाक देखी, उससे मुझे जो जानकारी मिले, भौं से, माथे से, है ना? और हस्तरेखा के विषय में भी जानकारी देती थी। फिर क्या हुआ मैंने जब ये बता दिया अ, अपने मित्रों को बताया, बहुत क्लोज़ मित्र थे, तो फिर उस दिन से मतलब वो अ, देवी का आना बंद हो गया मेरे सपने में।
अच्छा, जैसे ही आपने बताया।
हाँ, जैसे ही मैंने वो चीज़ बताई, तो वो अ, सपने में आना बंद हो गई।
हुँ।
वो सपना मेरे को करीब 6-7 महीने चला और मैंने इन 7 6-7 महीनों में जो म मेरे को प्रैक्टिकली सिखाया उन्होंने, वो बहुत काम का था।
हुँ। वो आज भी काम
वो जब फिर क्या हुआ मैं सीख तो लिया मैंने, लेकिन मेरे पास किताबें-उताबें तो कुछ थी नहीं।
हुँ।
तो फिर क्या हुआ कि मैं जब किताब खरीद के भी अ, जब छोटा था जैसे कोई कुछ पैसा वगैरह मिला तो मैं फालतू पैसा खर्चा ना करके किताबें खरीदने के आदि हो गया था उस समय।
जब बच्चे कॉमिक्स खरीद रहे थे तब आप ये किताबें इकट्ठा कर रहे थे।
हाँ, तो मैं किताबें इकट्ठी करने लगा था। हाँ, तो 12-13 वर्ष की उम्र से ही 13 वर्ष थी, मतलब पूरा भी नहीं हुआ था 13 वर्ष। तो फिर उनके किताबों के माध्यम से मैंने कहा ये तो मुझे देवी ने बताया था सपने में, ये इसमें लिखा हुआ है। फिर जैसे और पढ़ने लगा तो वो सारी चीज़ें जो मुझे पहले से ही पता थी सपने में, वो सारी चीज़ें मिलती थी।
हुँ।
तब मुझे एक और समझ में आया कि कुछ रहस्यमय चीज़ें हैं, मुझे इस फ़ील्ड में बढ़ाना चाहिए, मुझे नॉलेज लेनी चाहिए। तो क्या था कि घर में भी दबाव था कि यार तुम पढ़ाई-लिखाई छोड़ के ये सब क्या कर रहे हो, है ना? तुम्हारा ये काम नहीं है, तुमको इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, माँ-बाप के भी सपने होते हैं, तो बच्चों पे तो थोपते ही हैं थोड़ा-सा।
हुँ, जैसे हुँ।
और उनके भी अपने सपने हैं, कौन-सा कोई माँ-बाप नहीं चाहते कि हमारे बच्चे का फ्यूचर खराब हो, है ना?
खराब हो।
और उस इस इस फ़ील्ड में लोगों को फ्यूचर दिख भी नहीं रहा था, है ना? हमारा कि यार आगे क्या जाएगा इस पे, है ना?
हुँ।
कोई बैकग्राउंड भी ऐसी नहीं थी। तो फिर वो मैं चोरी छिपे पढ़ने लगा, उसपे मार भी गलती थी कभी अगर मिल मिल गया तो, है ना?
हुँ।
अब मेरा इतना इंटरेस्ट हो गया कि मैं पढ़ाई-लिखाई को कम ध्यान देता था, उनमें ज़्यादा ध्यान देने लगा। पता भी नहीं चला कि मतलब वो एक प्रकार से मेरे को नशा लग गया, ज्योतिष का।
हाँ। ज्योतिष का।
मतलब ऐसा नहीं कि मतलब मैं पूरी दोपहर ही पढ़ रहा हूँ, छुट्टी है अगर, मैं छत पे चला जाऊँ, पढ़ रहा हूँ, ठंडी में तो और मज़ा आता था। और वो तो उस पे ध्यान कम देता था, पढ़ने-लिखने में बहुत अच्छा छात्र नहीं था मैं, ध्यान ही नहीं देता था, मेरा इंटरेस्ट खत्म हो गया था।
और स्कूल के जो होमवर्क वगैरह मिलते थे? अच्छा।
वो जब ज्योतिष में मैं घुसा ना, तो मेरा इंटरेस्ट शिफ्ट होके ज्योतिष में चला गया। मैं ध्यान ही नहीं देता था, सिर्फ़ ऐसा समझिए कि पास होने के लिए पढ़ते थे हम।
अच्छा।
ये हाल हो गया था मेरा पढ़ाई का, बीच में। फिर क्या हुआ कि चलता रहा, पास-वास हो ही गए, ठीक है, लेकिन बहुत अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे थे।
हुँ।
फिर और भी ज़्यादा इंटरेस्ट बढ़ने लगा। फिर बढ़ते-बढ़ते हो गया मैंने प्रॉपर तरीके से हाँ, लाइन में फिर मैंने फिर अपने प्रयासों से भी और वो जो सिखा रहे थे, उनके प्रयासों से भी क्योंकि वो बहुत अच्छे एस्ट्रोलॉज़र थे, तो उन्होंने सिखाया, फिर उनकी उनका भी सहयोग और फिर मेरा भी प्रयत्न।
इसी लाइन को उम हाँ।
फिर जाके मैं एक्सपर्ट हो गया था करीब 15-16 साल की उम्र में फुल एक्सपर्ट हो गया था हाथ देखने का।
हुँ।
मतलब इतनी सटीक भविष्यवाणियाँ होती थी कि लोग दंग रह जाते थे। फिर मज़ाक करना लोगों ने बंद कर दिया, फिर ये लगा कि चलो हस्तरेखा में है। और फिर मेरे को लगा यार एक विधा तो ठीक है, दूसरे विधा में घुसे, फिर फेस रीडिंग में आए। फिर फेस रीडिंग में गए तो उसमें भी म
फेस रीडिंग में क्या होता है? मतलब फेस रीडिंग में मतलब आप फेस देख के किसी व्यक्ति का व्यक्तित्व या फिर पूरा पास्ट, प्रेज़ेंट सब कर सकते हैं।
देखिए क्या रहता है देखिए एक क्या रहता है हाँ। देखिए, जैसे मैंने आपके बारे में बताया, आप अपने से ही ले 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 लीजिए कि जैसे चलते-फिरते इसको अ, आदमी को ये बता रहे हैं कि भाई ये व्यक्ति इस तरीके का है।
हाँ। हुँ।
ये क्रिमिनल माइंड का व्यक्ति है, ये शार्प बुद्धि वाला व्यक्ति है, ये मूर्ख व्यक्ति है, है ना?
हुँ।
तो बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती हैं, ठीक है? कि ये मन का प्योर व्यक्ति है कि मन का गंदा व्यक्ति है, है ना?
हुँ।
चरित्र का दूषित व्यक्ति है, ये सारी चीज़ें पता चलती हैं। तो उससे आप समाज का बहुत भला कर सकते हैं, ठीक है? उस व्यक्ति को जब गाइड करता है ना व्यक्ति, एक रैंडम कोई व्यक्ति आपको मिल जाए और आपके विषय में रैंडम चीज़ें बताने लगे कि भाई तो आप भी सोचेंगे हाँ यार मैं इसी टाइप का आदमी हूँ और ये व्यक्ति जो बोल रहा है, तो बहुत सही बोल रहा है।
हुँ।
तो आप पहली बात उससे खींचे जाएँगे, ठीक है?
हुँ।
फिर दूसरी बात जब आप हाथ दिखा दिए, तो फिर वो और भी गहराई चीज़ें सामने आने लगती हैं, तो और मज़ा आ गया, ठीक है?
हाँ।
तो इस तरीके से चीज़ें बढ़ने लगती हैं। फिर अब मुझे लगा कि यार इसमें ही अब ज्योतिष में घुसा जाए। फिर ज्योतिष में भी अध्ययन करने लगे अपने से ही, छोटे में। फिर ये हुआ कि चलो यार अध्ययन तो काफ़ी हो गया, अब इसको कोई अध्ययन करने के बाद अपने को चाहिए ना कि भाई अब शुरू से थोड़ा और अध्ययन करो।
हुँ।
अध्ययन करने के लिए भाई बाहर चलते हैं। क्योंकि ज़िम्मेदारियाँ थी, पढ़ाई-लिखाई भी करना था, माँ-बाप ये नहीं चाहते ना कि तुम इंजीनियर, डॉक्टर ना बनो, ज्योतिषी बन जाओ।
अच्छा ये ज्योतिष को विज्ञान के साथ क्यों जोड़ा जाता है? ज्योतिष विज्ञान क्यों कहा जाता है? क्योंकि अगर मैं जैसा कहूँ, विज्ञान अभी तक ना पास्ट को ढूँढ पाया है और ना ही फ्यूचर को ढूँढ पाया है।
देखिए हुँ।
वो अभी बीच में है, वर्तमान में है।
देखिए देखिए क्या है ना, देखिए देखिए, बहुत सारे वैज्ञानिक भी एस्ट्रोलॉजर हो जाते हैं।
पर ज्योतिष पास्ट और फ्यूचर दोनों की बात करता है।
आइंस्टीन ने से किसी ने पूछा कि ये तीसरा विश्व युद्ध होगा तो कैसा होगा?
हाँ।
तो आइंस्टीन ने कहा कि भाई मुझे ये नहीं पता कि तीसरा विश्व युद्ध में क्या होगा इंसानों का, है ना? और लेकिन मुझे चौथे विश्व युद्ध के बारे में जानकारी है।
अच्छा।
चौथा तीसरे के बारे में जानकारी नहीं है। देखिए, वो एक वैज्ञानिक है, तो उनकी एक समझ होती है ना, ठीक है?
चौथे के बारे में। हाँ।
वो वो कहते हैं चौथा विश्व युद्ध जो होगा ना, तो फिर पत्थरों से, लाठी डंडों से लड़ा जाएगा। इतना विनाश हो चुका होगा, मानवता का इतना ह्रास हो चुका होगा कि कुछ सरवाइव करने के लिए बचेगा नहीं।
कि कुछ भी नहीं रहेगा। हुँ।
तो अब देख लीजिए ना हाँ, तो वो उन्होंने प्रेडिक्शन किया ना, कहीं न कहीं वैज्ञानिक भी प्रेडिक्शन करते हैं कि ये उल्का इस टाइम में गिर जाएगी पृथ्वी पे तो ये विनाश हो जाएगा, गिरी नहीं है, प्रेडिक्शन करते हैं ना।
पूरी संस्कृति ही ध्वस्त हो जाएगी। हाँ। हुँ।
तो astrology भी एक प्रकार का ऐसा ही विज्ञान है, जो जो भविष्य की होने वाली चीज़ों को बताता है, तो वो वो भी एक कैलकुलेशन है।
अच्छा।
तो समझ लीजिए ये भी एक प्रकार का शुद्ध रूप से विज्ञान है astrology. अच्छा आप देखिए astrology में भी बहुत सारे उपाय बताए जाते हैं, उसको बोला जाता है आप ये उपाय कर लेंगे तो ये चीज़ें आपके साथ नहीं होंगी। ये क्या चीज़ है आपको नहीं समझ में आता जब वैज्ञानिक लोग बता रहे हैं कि ये उल्का पिंड है, ये पृथ्वी से इतने कालखंड में टकराने वाली है।
हुँ।
अगर इस उल्का को आप रॉकेट से या किसी अन्य तरीके से आप इसको डिस्ट्रॉय कर दिए, इसकी या दिशा मोड़ दिए तो ये पृथ्वी की दिशा में नहीं टकराएगी, आप उस दुर्घटना से बच जाएँगे, समझ रहे हैं?
हुँ। बच जाएँगे।
तो ये तो बताया जा रहा है। यानी जो चीज़ होने वाली है उसको भी चेंज कर सकते हैं ना उपायों से। तो हम लोग भी क्या करते हैं, जो चीज़ होने वाली होती है उसको भी उपायों से चेंज करते हैं बीज मंत्रों के जो ज़रिए। उनकी एनर्जी रहती है ग्रहों की, समझ रहे हैं? वो एनर्जी प्रभावित करती है, निगेटिव भी पॉजिटिव भी। आप कोई देखेंगे एक व्यक्ति गरीब घर में भी पैदा हुआ करोड़पति बन रहा है, है ना?
हुँ।
तो वो किस तरीके की एनर्जी लेके पैदा हुआ, निगेटिव सोच ही नहीं रहा। वो आलू टमाटर भी बेच रहा है ना, तब भी वो उसके ये है कि मैं फॉर्चूनर में घूमूँगा या एसी में चलूँगा, हवाई जहाज़ में खड़े चलूँगा। वो ऐसा सोच पा रहा है।
हुँ।
उसके अंदर जो एनर्जी होगी ग्रह की, वो ऐसा सोचा रही है। अब बहुत लोग ऐसे होंगे ना, उनके पास करोड़ों की प्रॉपर्टी होगी तो भी सोचेंगे अरे ये हमारी औकात से बाहर है, अरे हमको ये सोचना ही ना चाहिए, ऐसे सपने देखने ना चाहिए जिसको हम पूरा ना कर पाए। तो वो निगेटिवता, निगेटिव एनर्जी से भरा हुआ एक व्यक्ति है जो नकारात्मक बातें करेगा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का इफेक्ट होता है, हम वाणी का भी इफेक्ट होता है, देखने का भी इफेक्ट होता है। आपने देखा होगा बच्चों को जैसे रात में आप कभी उठाइए तो उसको सूसू लगती है, तो आप अगर वो छोटा बच्चा है सूसू कर रहा है तो जैसे ही आप सूसू करवा कर रेडी होंगे ना, तो कुछ ही समय बाद सोचिए इस तरीके के रसायन बना देता है ये शरीर कि आपको कुछ ही समय बाद पेशाब लगाएगी।
अच्छा जी, जी। हुँ।
इसका मतलब क्या हुआ, आपने समझा नहीं शायद अपने शरीर को। मतलब आप जो देखते हैं वो चीज़ घटित होने लगता है, जो आप सोचते हैं वो घटित होने लगता है।
अच्छा। अच्छा।
उसी तरीके से हार्मोन्स बन जाते हैं, वो चीज़ें आपके शरीर में घटित होने लगेगा। आप चार दिन विद्वानों के पास बैठिए, आप पांचवें विद्वान आप होंगे। चार दिन आप मूर्खों के साथ बैठिए, पांचवें मूर्ख आप होंगे।
हुँ, हुँ, बिल्कुल।
और चार दिन आप व्यापारियों के साथ बैठिए, बिजनेसमैन के साथ बैठ जाइए, तो फिर चार बिजनेसमैन के साथ तो पांचवें बिजनेसमैन आप बन जाएँगे। आपको पता होगा जो अंबानी जी थे, धीरू भाई, तो वो पेट्रोल पंप में काम जब करते थे कहते हैं, तो वो चाय पीने फाइव स्टार होटल जाते थे बड़ी सी।
हाँ।
तो लोग पूछते थे यार तुम यार धीरू भाई तुम इतना इतना कमाते हो, कमाने के बाद पूरा पैसा तुम जाके होटल में दे आते हो। तो वो कहते हैं भाई मैं देखने जाता हूँ कि बड़े आदमी किस तरीके से बातें करते हैं, वो कैसे बड़ा सोच लेते हैं। आप ये बताइए, तो जो बड़ा आदमी है वो सोचता है कि यार मेरे को अभी एक सीमेंट प्लांट डालना है, एक वो ये करना है, वो करना है, वो एक हज़ार करोड़ का प्रोजेक्ट डालना है। वो कैसे सोच पा रहे हैं, कैसे इम्प्लीमेंट कर पा रहे हैं? हम वो कर्ज ले लेते हैं सरकार से, हजारों करोड़ का कर्ज ले लेते हैं।
हुँ, हुँ। उनके पास भी नहीं होता, लेकिन उनको पता है कि मेरे पास इतना पैसा नहीं है, लेकिन अपने से कई गुना ज़्यादा वो सोचते हैं।
देखिए आपने व्यापार देखिए मैं मैं सोचते हैं। दूसरी बात क्या होता है, सबसे ज़्यादा जो साहस की आवश्यकता पड़ती है, मुझे ऐसा लगता है सबसे ज़्यादा साहस की आवश्यकता पड़ती है व्यापार में।
बिल्कुल।
उसमें क्या रहता है, कितना रिस्क होता है। मान लीजिए आप एक मान लीजिए मिडिल क्लास फैमिली से हैं और आपको कह दिया जाए भाई चलो तुम कोई व्यापार कर लो, ठीक है, तो पहले आप दुकान को रेंट पे लेंगे, फिर कम से कम 10-15 लाख रुपए का उसमें सामान रखेंगे, सेटअप बनाएँगे उस पर और सोच लीजिए कि अगर वो किराया भी दे रहे हैं हर मंथ में और पगड़ी भी देंगे और सोचिए वो ना चला, अब कहीं के रह नहीं पाएँगे, ठीक है। तो कितना बड़ा रिस्क लेता है एक व्यापारी, ठीक है, वो कितना बड़ा रिस्क लेता है, तो बिना वो जाने अगर रिस्क ले लेगा ना व्यापारी, बिना चीज़ों को रिसर्च किए, तो बर्बाद हो जाएगा।
और वो पहले से रिस्क लेता है।
तो इसीलिए कहते हैं ना, व्यापारी बनने के लिए आपको ज़मीन पे उतरना पड़ता है, चीज़ों को बहुत डीपली अध्ययन करना पड़ता है। जो व्यक्ति नौकर नहीं बनता वो कभी मालिक नहीं बन सकता। तो आपको मालिक बनना है तो आपको नौकर बनना पड़ेगा, चीज़ों को ज़मीन में जाके सीखना पड़ेगा। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, वो क्या कहता है, वो रोड का ठेका लेना चाहता है कि यार चलो मैं एक किलोमीटर ही रोड बन रही है तो मैं इसका ठेका ले लूँ, उसको नॉलेज नहीं है तो घाटा खा जाएगा।
हुँ।
भाई उसको ये नॉलेज होना चाहिए कि भाई एक करोड़ की अगर एक एक किलोमीटर रोड बना रहे हो तो कम से कम उसमें दो करोड़ की लागत आएगी, फिर इतना इतना इसको इसको देना पड़ेगा, फिर जो लेबर रहती वो भी कुछ कट मारती है। चीज़ें हम हर चीज़ अपने हिसाब से नहीं होती, कहीं गड्ढे होंगे, कहीं नया काम सामने आ जाएगा, है ना।
हुँ।
तो बहुत सारी सारी चीज़ें रहती हैं और करप्शन से भी जूझना पड़ता है, क्योंकि कोई भी ठेका आपको बिना परसेंटेज खिलाए नहीं मिल रहा है।
बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर आप जो परसेंटेज खिला भी देंगे तो फिर सरकारी महकमे को भी संतुष्ट करने के लिए भी देना पड़ रहा है। तो अगर सात मान लीजिए सात परसेंट अगर किसी नेता को दे दिया गया तो फिर अगला सात परसेंट सरकारी सिस्टम में ख़त्म हो रहा है आपका, लगभग पंद्रह परसेंट तो चला जा रहा है सरकारी कार्यों के लिए। फिर आप भी जो इतना पैसा रिस्क लेके दो करोड़ का आपने रिस्क लिया तो वो भी सोचेगा यार रैंडम मैं भी तो कमाने के लिए बैठा हूँ, मैं कौन सा, तो वो भी कमाएगा। अब पंद्रह परसेंट सिस्टम ने खा लिया, पंद्रह परसेंट आपने खा लिया, तो तीस परसेंट तो ख़त्म।
हुँ।
फिर तीस परसेंट भी अगर काम करके दे दिया ना सत्तर परसेंट क्वालिटी वाला, तो वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी हो रही है, सोच लीजिए।
बिल
लेकिन लोग पंद्रह वाला जो है ना लास्ट वाला, वो तीस कहिए तीस परसेंट खा जाए, कहिए और बड़े लोग मिल जाएं, बड़ी बड़ी मछलियां, तो सब कागज पे ही रोड बन जाए, है ना। मट्टी या मुरुम डाल दी जाए और पूरी कहानी चट कर दिए जाए।
हुँ, धरातल में कुछ आया ही नहीं।
जब सिस्टम करप्ट होता है तो सारी चीजें इसी तरीके से होती हैं।
हुँ। हुँ।
ये चीज है। जैसे हम लोग कुंडली से भी छठवें घर से भ्रष्टाचार देखते हैं, है ना।
अच्छा अ अच्छा।
तो अगर कोई व्यक्ति जीतेगा चुनाव नेता तो किस कैसे जीतेगा, हारेगा तो फिर हार जीत सब रहता है।
हाँ।
अगर चौथा घर मजबूत है जनता का तो फिर वो आदमी उखड़ बढ़ जाता है, जनता उसके साथ में रहती है।
अच्छा।
करप्ट आदमी होगा छठवें घर से पता चल जाए, विजयी होगा तो ग्यारहवें घर से जानकारी मिलेगी।
हुँ।
ज्योतिष से भी बहुत सारी चीजें निकल के आ जाती हैं, ठीक है।
अच्छा हमने तो बचपन से सुना है, हम अपने बड़े बुजुर्गों से सुना है कि कर्म करो तुमको फल मिलेगा।
हम्म। हम्म।
पर कई लोग कर्म करते हैं, ऐसा कई लोगों को लगता है कि भाई हम कर्म कर रहे हैं, लेकिन हमें कर्म का फल नहीं मिल रहा है, उसी की जगह हमें और प्रॉब्लम्स आ जा रही हैं।
हम्म। हम्म।
कर्म हम कर रहे हैं, एक प्रॉब्लम खत्म नहीं हो रही है, दूसरी प्रॉब्लम आ जा रही है, दूसरी सुलझा रहे हैं, तीसरी आ जा रही है, तीसरी सुलझा रहे हैं, चौथी आ जा रही है।
पहले आपको कर्म को के सिद्धांत को समझना पड़ेगा।
हाँ।
बिना कर्म के सिद्धांत को समझे हुए आप उसके विषय में सही तरीके से सोच नहीं सकते हैं।
हम्म।
कर्म, जो आप कर्म करते हैं वही आपका एक प्रकार से वो भाग्य निर्माण हो रहा उससे, ठीक है।
अच्छा।
तो एक हमारे यहाँ ज्योतिष में बताया गया है कि एक होता कर्म जो हम कर रहे हैं निरंतर, उसको कहते हैं क्रियमान कर्म, जिसको हम निरंतर करते रहते हैं।
हम्म।
एक होता है संचित कर्म, जो जैसे हमारे यहाँ सनातन धर्म में जो पिछले पूर्व जन्म की थ्योरी भी है, को मानते हैं। जैसे हमारे जितने भी भगवान हैं सबका पूर्व जन्म है, है ना।
हम्म।
तो जैसे भगवान बुद्ध का भी हुआ है ना, जो हमारे ये बुद्ध हैं वो अलग हैं वो बुद्ध से, ठीक है।
अच्छा।
तो जैसे तो इसी
कैसे मतलब ये बुद्ध वो बुद्ध, मतलब मैं समझा नहीं।
वो अलग है। जैसे 24 अवतारों में जो बुद्ध हैं ये अलग बुद्ध हैं। इन इनकी जब स्टेच्यू आप देखेंगे फोटो तो व्रतबंध होगा इनका, इतना सही पकड़ लीजिएगा आप।
अच्छा।
हाँ, और उनमें ऐसा नहीं है, ठीक है। तो वो कुछ हद तक जैसे एक प्रकार से वो मानवता वाला दर्शन है बौद्ध धर्म जो है, मैं आपको बता दूं, वो क्या रहता है जब आदमी की आत्मा दुखी हो जाती है ना इन सब सारी चीजों को ढकोसला को देखने से, तो वो फिर अपना फिर इस तरीके का निर्णय करते हैं। अब वो क्षत्रिय होके भी, राजा होके भी उनकी नहीं चल रही।
अच्छा।
समाज में इस तरीके से प्रभुत्व था, ब्राह्मणवाद कह लीजिए या कुछ भी सिस्टम था, तो इस तरीके के मकड़ जाल में था, तो वो उसको तो पीड़ा होती ना समाज में। कोई भाई जो मानवतावादी व्यक्ति होगा तो वो धर्म के बाद धर्म को किनारे करके वो मानवता को पहले आश्रय देगा, समझ रहे हैं। अब ऐसा नहीं होता कि भाई हम देख रहे हैं कि एक बच्चा है भूखा मर रहा है, भूख से बिलबिला रहा, मर रहा है, तो वह कोई व्यक्ति ये सोच ले कि नहीं भाई वो तो चार दिन से नहाया नहीं है, अगर हम उसको छू देंगे तो हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। अरे यार वो काला बच्चा है, हैं? ठीक है, वो बीमार बच्चा है, कोढ़ी बच्चा है, ठीक है, उसको छुएंगे तो हमारी स्किन में शायद कोढ़ ना आ जाए, ठीक है, ऐसा होता है ना।
हम्म।
तो जो मानवतावादी होगा ये सब चीज़ों पे विचार नहीं करेगा वो, उसको ये उसको ये लगेगा कि यार इस बच्चे को हमको बचाना है, ये चीज़ है।
हम्म।
लेकिन बाकी लोग आचार विचार करेंगे, है ना, यार इसको ये बीमारी है, महामारी है, इसको छुएंगे तो मेरे को भी हो जाएगी, फिर वो बीमारी मेरे बच्चों को आ जाएगी, ठीक है।
हम्म।
हमारे समाज में जो अस्पृश्यता आज नाम दे रहे हैं आप ना, तो अभी तो अभी कोरोना काल में सरकार ने भी तो वही किया, क्या किया, छह फुट का डिस्टेंस मेंटेन करें, किसी को छुए ना, तो ये अस्पृश्यता क्या चीज़ है?
हुँ।
छुआछूत छुआछूत यही ना है। हाँ, तो उसका आज से दो ढाई हज़ार साल पहले जो वायरस आया था गाँव के गाँव सफ़ा हो जाते थे।
हुँ।
तो इस तरीके से विकारों का जन्म हो जाता है, आपको समझना पड़ेगा। आज आप देखिए सत्तर सा, सतहत्तर सालों में ये दुर्गति है हमारे समाज की, लोकतंत्र की आपने देख ली कोई व्यवस्था। यहाँ लोगों को ये नहीं पता कि कहाँ थूकना है, है ना? और कहाँ नहीं थूकना है, कहाँ कचरा फेंकना है, है ना? तो आप लगा लीजिए क्या स्थिति है। और ये पढ़े लिखे लोग ऐसा कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। मतलब पढ़े लिखे लोग जब सिस्टम को फॉलो नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब सिस्टम में कमियाँ हैं, आप समझ लीजिए। कि वही केला खा रहे हैं, रोड पे कचरा छिलका फेंक रहे हैं। अब ये नहीं सोच रहे हैं कि अगर किसी का पैर स्लिप हो गया, किसी की गाड़ी स्लिप हो गई तो कहीं ट्रक के नीचे घुस के किसी का दिया बुत जाएगा। तो इस तरीके की गलतियाँ छोटी छोटी हैं, लेकिन छोटी गलतियाँ बहुत बड़ी गलतियाँ होती हैं।
हुँ।
आप छोटी गलतियों को माफ़ करते जा रहे हैं तो वो फिर छोटी गलतियाँ बड़ी गलतियाँ बन जाएँगी और फिर एक दिन वो बड़ी गलती इतनी बड़ी हो जाएगी, वो समाज उसको एक्सेप्ट हाँ, आप भी देख लीजिए, हेलमेट को लगा के देख लीजिए, कितने लोगों को नहीं पता कि हेलमेट है रोड पे भाई हेलमेट लगा।
एक दिन बड़ी गलतियाँ बन जाएँगी। एक्सेप्ट नहीं कर सकते।
बहुत सारे लोगों को अब हेलमेट आप लगा देंगे तो उनको फ्रस्ट्रेशन होने लगेगा, कहें मेरी कंघी बिगड़ जाएगी अगर मैं हेलमेट लगाऊँगा तो, ठीक है। तो वो मतलब एक एक व्यक्ति भारत में ये हाल है कि वो अपनी कंघी को, अपनी हेयर स्टाइल को अपनी लाइफ से ऊपर रख रहा है। मतलब आपने क्या सिस्टम बना के रखा है भाई, गजब। मतलब आप समझ रहे हैं इसके जीवन व्यक्तित्व तो छोड़िए, इसके जीवन मूल्य कैसे सेट करके रखा है इसने,
व्यक्तित्व में भी प्रॉब्लम है। हाँ।
समझ रहे हैं कि मतलब मेरी हेयर स्टाइल बिगड़ जाएगी वो नहीं चलेगा, मेरा जीवन चला जाए तो चला जाए।
वो ज़्यादा ज़रूरी है।
ये है इनके शिक्षा का स्टैंडर्ड है। और अपना भी थोड़ी जाएगा, जब एक्सीडेंट होगा तो दूसरे का भी जा सकता है, गलत तरीके से गाड़ी चलाओगे या कुछ भी, तो बहुत सारी चीजें हैं।
उस दूसरे का भी जाएगा। हुँ, हुँ।
उसको समाज क्या रहता है, समाज में विकृति तब पैदा हो जाती है जब हम गलत चीजों को एक्सेप्ट कर लेते हैं, सहजता से उसका प्रतिकार करने की क्षमता ही समाज खो दिया है। आप देख लीजिए, चार लोग अगर किसी सी घर में चार लुच्चे लफंगे लोग आ जाएँ, अस्त्र शस्त्र लेके मारते हों पड़ोसी को, तो सामने वाला उसको बचाने नहीं जाएगा, कहो पुलिस को भी फोन ना करे और कहेगा अच्छा बंद कर लो, ठीक है, हाँ कोई नहीं।
हुँ। हुँ। पहले तो पूरा का पूरा गाँव टूट पड़ता था।
अब वो झांकेगा कि ये कांड हुआ कि नहीं कांड हुआ, सुबह स्टोरी में पढ़ लेगा और कह देंगे ऐसा है बड़ा कांड हो गया तो अब चलो गांव भाग लेते हैं, कह देंगे कोई रहता नहीं।
हाँ, सुबह देखेंगे क्या है।
जब भाई इंक्वायरी में आया कि भाई ये कांड हुआ, पड़ोसी हैं तो बताइए कौन लोग थे, कैसे लोग थे, नहीं
उसपे भी कोई रिएक्ट नहीं करना है।
ये तभी आप दिल्ली वगैरह में देखिए दिन दहाड़े कांड हो रहे हैं। दिल्ली क्या हर जगह देखिए देश में यही फैल रहा है।
हुँ, हुँ, हुँ।
ये क्या है, आप ये समाज जो है ना गलत चीजों को बर्दाश्त करने का आदी बन गया है।
नहीं तो देखिए अगर कोई बच्ची, किसी की बच्ची अगर <clears throat> दस बजे हम कहते कोचिंग से छूट रही है, कहीं ट्यूशन पढ़ने गई है, रात को आ रही है है ना? तो हम कहते उसका हर जगह उसका भाई नहीं हो सकता, उसका हर जगह बाप नहीं हो सकता, लेकिन कुछ देर के लिए तुम ही बन जाओ उसके बाप, तुम ही बन जाओ उसके भाई, है ना? तो जब ये हर व्यक्ति समाज का अगर ऐसा हो जाए, वो बच्ची है तो वो समझ ले कि भाई मेरी बहन ही जा रही है, मे, मेरी बच्ची ही है, उसके लिए चाहे आप स्त्री की रक्षा तो करिए, चाहे प्राण दे के करना पड़े, पहली चीज है देखिए वो समाज सरवाइव नहीं कर पाएगा जो अपनी स्त्रियों की रक्षा नहीं कर सकता, वो सरवाइव ही नहीं कर पाएगा।
हम्म।
आप देख लीजिए कोई भी ऐसा समाज है जो स्त्रियों की दुर्दशा को झेल रहा है, उसका नष्ट होना निश्चित कर दिया, विधि ने ही निश्चित कर दिया। आप आप में पौरुष नहीं है। देखिए हमारे नाना जी कहते थे, कायर मनुष्य जो होता है ना, रोज मरता है, रोज डेली मरता है वो, लेकिन जो वीर पुरुष होते हैं ना, सिर्फ मृत्यु के दिन ही मरते हैं। जिस दिन आपकी मृत्यु होगी आप उसी दिन मरेंगे, लेकिन जो कायर व्यक्ति होगा ना, रोज मरता है। इसलिए मृत्यु तो सबकी होनी ही है, लेकिन मृत्यु से पहले मृत्यु से भयभीत ना हो। समझ रहे हैं ना?
हम्म।
जो अपने जीवन में एक प्रकार से वीरता को पैदा करिए, और वीरता तब पैदा होगी आपके अंदर जब संस्कार विकसित होंगे, और संस्कार तब विकसित होंगे जब सर, एक सिस्टम होगा उस चीज को विकास का, फलने फूलने का। पेड़ लगाने से वो पेड़ बड़ा नहीं हो जाएगा, समझ रहे हैं?
हम्म।
पेड़ लगाने के लिए उस पेड़ को सींचना पड़ता है, संस्कारों को सींचना भी पड़ता है। आज हमारे देखिए परिवार बिखर रहे हैं, क्यों बिखर रहे हैं पता है? कोई टाइम ही नहीं है। यहाँ औरतें सोचती हैं कि कितना जल्दी खाना बन जाए और फिर मैं टिकटॉक देखूं, फिर मैं इंस्टाग्राम चलाऊं, फिर मैं फेसबुक चलाऊं, यूट्यूब देखूं, है ना, सास बहू देख लूं। अपनी सास के पास तुम दो मिनट बैठ नहीं रही हो। अरे वो वो जीवन का जो अनुभव है ना, वो आप नहीं ले पाओगे ना, फिर वो किसी काम के नहीं रह जाओगे, आप सास नहीं बन पाओगे, बहू रह जाओगे आप। ये कहते हैं ना, वो जो बड़े बुजुर्गों के पास जो बैठेंगे नहीं है, वो चीज़ आपको यूट्यूब में नहीं मिलेगी।
हम्म।
आप उनके जब चरणों में बैठेंगे ना, कुछ सीखेंगे, कुछ अपनी बातें बोलेंगे, वो अपने जीवन के अनुभव कुछ आपसे शेयर करेंगे, वो रियल नॉलेज होता है, वो आपको कहीं गाइड करता है। समझ रहे हैं? इसीलिए बच्चे किताबें छोड़ के अब यूट्यूब में पीछे पड़े हुए हैं। ये यूट्यूब आंखें भी खराब कर देगा आपकी कुछ समय के बाद, और आपको सोचने समझने की क्षमता भी छीन लेगा, क्योंकि आप मोबाइल के इतने एडिक्ट हो जाओगे कि आपको दो दूनी चार जोड़ना है तो आप मोबाइल ढूंढोगे। आज के बच्चों की यही हाल है ना, है ना?
हम्म।
हर चीज़ के लिए मोबाइल चाहिए, खाना खा रहे हैं तो मोबाइल, यानी आप ठीक तरीके से खा भी नहीं रहे हैं, उसका रस नहीं ले रहे हैं। आप खाते समय अगर आप भाव से नहीं खा रहे हैं उस खाने को, तो रस नहीं बनने वाला है, आपके पेट में डिस्टरबेंस गुड़गुड़ाएगा ही, वो पचेगा नहीं।
यहाँ पुराने लोग क्या बोलते थे, astrology में भी बता रहे हैं आपको। जैसे आपने कहा कि पुराने लोगों की बातें, जैसे पुराने लोग को साइंस नहीं था उतना ज़्यादा समझ, तो पुराने लोग अगर एल्युमिनियम के बर्तन में खाना खा रहा ना तो उसको कहते थे ये ये छुतिया होता है, ठीक है। अब छुतिया होने का मतलब इसमें न खाने योग्य नहीं है वो, ठीक है।
अच्छा।
और एल्युमिनियम के बर्तन में कैदियों को खाना खिलाया जाता था जिससे उनकी आयु कम हो जाए और जल्दी निपट लें वो खा पी के, है ना।
अच्छा।
अब देखिए क्या कहानी, घर घर में एल्युमिनियम की कड़ाही चढ़ी हुई है। सरकार भी उसको उसको मतलब है कि हाँ हमको टैक्स मिल जाए, चाहे तुम आज मरना है तो कल मरो, खूब सारी दवाइयाँ करो।
बढ़ावा दे रही है। अच्छा, हम ये साइंस भी कहता है कि हमारी बॉडी में एल्यूमिनियम की ज़रूरत नहीं है, आयरन है, बाकी और धातु भी है, लेकिन एल्यूमिनियम नहीं है।
नहीं, ठीक है, ठीक है। तो वो ये सारी चीजें हो रही हैं, ठीक है। अब उसका खाना पीना सब बिगड़ गया, अब वो जहर खा रहा है। जब उसमें विषाक्त हो जाता है चीजें, एल्युमिनियम के बर्तन में आप जो खाना खाते हैं ना, वो एक प्रकार का विषाक्त हो जाता है, वो खाने योग्य नहीं होता खाना, वो कैदियों के लिए दिया जाता।
हुँ।
अंग्रेज लोग पुराने कैदियों को एल्युमिनियम के ही बर्तन में खाना देते थे कि जल्दी बीमारियां आए, जल्दी जाएं, ठीक है।
जल्दी खत्म।
तो अब ये तो घर घर में चल रहा है एल्युमिनियम, फिर एल्युमिनियम से स्टील आ गया। स्टील कुछ हद तक बहुत सही है।
हुँ।
स्टील को चूंकि देखिए जैसे खट्टी चीजें हैं, आप उसमें स्टील में ठीक है, या कांच के बर्तन में या चीनी मिट्टी में या स्टील में खा सकते हैं। स्टील एक प्रकार से, मैं स्टील को बुरा नहीं मानता, अगर अच्छी क्वालिटी का स्टील है, नहीं, अगर अच्छी क्वालिटी का स्टील है तो सुपर है, चांदी के बर्तन से कम नहीं है मेरे हिसाब से।
स्टील एक तरीके का वो आयरन ही है एक तरीके का। हाँ। हुँ।
लेकिन इसके अलावा जैसे फूल वगैरह के बर्तन पुराने लोग खाते थे, उस जमाने के अनपढ़ लोग भी इतना जानते थे कि ये यार एल्युमिनियम पे नहीं खाना है, फूले के बर्तन पे खाना है।
हुँ।
लेकिन आजकल के पढ़े लिखे लोग ये चीजों को नहीं समझते, ना हित भूख समझते, जो हितकारी है वो खाएं, ना ऋतु भूख समझते, ना ऋतु के अनुसार हो वो खाएं, ना हित समझते, ना ऋतु का समझते, ना और कुछ समझते।
हुँ।
जो पशु पक्षी भी समझते वो भी नहीं समझते। इनका कोई नियम नहीं, उठने खाने का भी नियम है, किसी भी पशु पक्षियों का भी एक सोने का नियम है, उठने का नियम है, ठीक है। यहाँ तक कि पौधों को भी, आपको सूर्यास्त के बाद पौधों को नहीं हिलाना डुलाना चाहिए, ये सो ये फिर अपनी अवस्था में चले जाते हैं, स्लीपिंग मोड में हो जाते हैं सूर्यास्त होने के बाद।
हुँ। हुँ।
तो इनका भी सबका एक विज्ञान है, सब कुछ पूरी सृष्टि सिस्टम से चल रही, सिर्फ इंसान बेसिस्टम रहता है ये।
हाँ।
तो जब आप सिस्टम में नहीं हो, है ना, और सिस्टम का ही हिस्सा हो और सिस्टम के अनुसार नहीं चलते हो, तो ये सिस्टम ही आपको उखाड़ के फेंक देगा। ठीक, तो
अच्छा आचार्य जी, जैसे अ, मेरे दिमाग में ये क्वेश्चन था कि हम सब पूजा पाठ करते हैं तो कुछ मंत्रों का उच्चारण करते हैं, कुछ जाप करते हैं और कई तरीके से पूजा करते हैं।
चैटिंग, ठीक है,
तो अगर जैसे संस्कृत वर्ड्स का ज़्यादातर सभी चीज़ों में जाप में भी और मंत्रों में भी संस्कृत वर्ड्स का यूज़ होता है।
हम्म हम्म हम्म
तो अगर हमने उच्चारण में गलतियाँ की, हम श्रद्धा से तो कर रहे हैं, पर उच्चारण हमारे थोड़े-थोड़े गलत है।
हम्म हम्म, ठीक है। तो इसका
तो इससे क्या दोष कुछ होता है इसका कुछ दुष्प्रभाव पड़ता है?
देखिए दोष तो निश्चित रूप से अगर अर्थ का अनर्थ हो जाता है फिर उसमें। अगर आपने सकाम पूजा की है, ठीक है?
हाँ।
सकाम मतलब कामनाओं को ध्यान में रख के, ठीक है?
हुँ।
कोई रिचुअल्स है या कोई तांत्रोक्त विधियाँ हैं या कोई ऐसी विधियाँ हैं जिन पे नियम को बताया गया है, नियम को आपने फॉलो नहीं किया कुल मिला के, है ना?
हुँ। हुँ।
गलती कर दी है, तो फिर उसका इफ़ेक्ट खत्म हो जाता है, उसके कुछ दुष्परिणाम रहते हैं, बॉडी पे भी आते हैं वो।
अच्छा।
कोप आ जाता है, जैसे कोई मंत्र है उसमें आपने गलत उच्चारण किया, तो वो क्या करता है कोप आएगा आपके शरीर में, थकावट सी लगेगी, क्रोध आने लगेगा, शरीर सूखने लगेगा, ऐसी ऐसी आती है, वो मंत्रों की अलग फ्रिक्वेंसी होती है, है ना?
हुँ। हुँ।
इनमें भी रहता है ना अल्फा बीटा गामा रेस रहती है सब चीजें।
अच्छा।
मंत्र में भी मंत्र मंत्र जो होता है ना, इनका भी आकार होता है।
हुँ।
ये भी इनकी भी अलग अलग फ्रीक्वेंसी रहती है, हर एक मंत्र की अलग फ्रीक्वेंसी है, अलग आकार है और अलग डायमेंशन से लिंक रहते हैं। जैसे बैंड रहता है ना, एफएम बैंड, एएम बैंड, ऐसे ही ऐसे सेम काम करते हैं ये।
हाँ, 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 हाँ।
तो जो भी ग्रह को मजबूत करना होता उसी उसी से संबंधित चैटिंग करते हैं, उसी के बीज मंत्रों का जाप होता है और फिर वो सही तरीके से होता है तो वो ग्रह आपको निगेटिव इफेक्ट छोड़ देता है, वो वो पॉजिटिव एनर्जी देने।
हुँ। हुँ। हुँ।
अच्छा, जैसे रत्न वगैरह धारण करते तो क्या इनका इफेक्ट होता है, है ना? उसका लॉजिक क्या है, कैसे काम करता है, कोई पत्थर कैसे किसी पे इफेक्ट डाल सकता है?
कैसे काम करता है?
कुछ लोग कहेंगे अरे बकवास है, ऐसा कुछ नहीं होता, कोई पत्थर किसी पे इफेक्ट नहीं डालता। अगर पत्थर पहनने से ही बहुत लोग करोड़पति बन जाते, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अभाव से ग्रसित हैं।
हुँ।
किसी भिखारी को पकड़ लाओ, उसमें सब नीलम पत्थर और पुखराज हीरा पन्ना सब पहना दो जो लग रहे हो, वो बना दो उसको, देखता हूँ चार सालों में अरबपति खरबपति।
हुँ।
ठीक है, तो ऐसा नहीं है भाई, हम ही लोग एस्ट्रोलॉजर हैं, हम ही तो सब पत्थर पहन लें और फिर करोड़पति बन जाएं। देखिए कोई पत्थर नहीं है पहना मैंने, तो वो वाली बात नहीं। आपका जो संचित कर्म रहता है ना, और जो क्रियमान कर्म, जो हमने आपने कर्म के विषय में चर्चा की थी, तो जो हमारा संचित कर्म है, जो हम कर चुके हैं प्रारब्ध में, उसका फल हम वर्तमान में भोगते हैं।
हुँ। हाँ, हाँ। मतलब हमने जो पास्ट में किया है या फिर हमने जो अगले जन्म में जैसे हिंदू हाँ।
अगले जन्म में जो हमने कर्म किया है उसका फल वर्तमान में भोगते हैं।
अच्छा।
और इस जन्म के भी कर्म जो दुष्कर्म होते हैं, दुष्कर्म, उनका फल बहुत, फल जो है ज़्यादा कर देंगे तो फिर बहुत जल्दी मिलने लगता है, इसी जन्म में भी मिलने लगता है।
अच्छा।
जैसे बुरे कर्मों का फल फिर जल्दी रिटर्न होता है, करीब 19 वर्षों में भी रिटर्न हो जाता है। आपने देखा हो जो लोग कुछ अपराध कर दिए, चोरी चमारी या कुछ अडर मर्डर कर दिए, कुछ ऐसा, तो फिर आप देखिए फिर उनको सजा ज़रूर मिलती है, ऐसा नहीं है फिर कहीं फांसी लट, लटक रहे हैं, वो क्या है।
हुँ, हुँ। हुँ।
और कभी कभी ऐसे भी अपराधी मिलेंगे कि बहुत सारे कांड का डाले और कुछ नहीं हुआ उसका, वो सौ दो सौ लोगों को मरने के बाद भी वो एसी पे बढ़िया आराम से प्राण त्याग रहे हैं।
हाँ, हाँ।
वो क्या भैया, तो आप तो ये कर्म का सिद्धांत बेकार हो गया आपका कि इतने सारे लोग को मार के, हैं, बिल्ली सौ चूहे खा के हज को चली, वो वाला कहानी नहीं है। इतने सारे अपराध को करके बढ़िया आराम से जीवन जी रहा, वो क्या है?
हुँ।
तो यहाँ कर्म का सिद्धांत क्यों नहीं लगा? ठीक है, कर्म का सिद्धांत लगता है क्योंकि शास्त्र कहता है आप बुरे कर्मों करने के, जो भी व्यक्ति बुरा कर्म भी कर रहा है ना, अच्छे कर्म या बुरे कर्म, उसमें भी प्रारब्ध का बल रहता है। कोई भी व्यक्ति तभी तक अच्छे कर्म करेगा जब तक उसके प्रारब्ध का बल शेष है।
अच्छा।
यानी आपको जीवन में जो भी चीज मिल रही ना, प्रारब्ध के कारण मिल रही है, वर्तमान के क्रियमान कर्म के कारण मिल रही है। ये समझ लीजिए, कर्म के बंधन से चीजें तो बंधी हुई हैं।
हुँ।
तो अच्छा, कुछ ऐसी चीजें हैं कि भाई आपने बुरे कर्म भी किए और उसका फल भोगा नहीं तो चले गए, तो आपका प्रारब्ध संचित कर्म आपका जो है वो बहुत स्ट्रांग है। ठीक है, भाग्य बलि। देखिए भगवान श्री कृष्ण कुंती से क्या कहते हैं, कुंती भाग्य सर्वत्र फलित, नाचा विद्या नाचा पौरुषम। भाग्य ही फलित होता है। फिर जब भाग्य जब फलित होता है तो ना विद्या काम में आती है ना पौरुष काम में आता है। पौरुष तो भीम का था, कितना पौरुषवाना व्यक्ति था, दुर्योधन को हरा दिया, साधारण ना समझिए।
हुँ।
ठीक है, वो दुर्योधन जो लोहे का हो चुका था, है। तो भाग्य जब फलित होता है ना, उसके हिसाब से भाग्य फलित हुआ तो जंगल जंगल भटक रहे हैं खाने के लिए, है, अपनी जैसे इतना बहादुर आदमी भी भटक रहा है, लुक रहा है, भाग रहे हैं आप, हैं।
हुँ।
युधिष्ठिर को देख लीजिए, कितना इसके पास नॉलेज था, कितना नॉलेज था, चक्रवर्ती सम्राट है युधिष्ठिर भारत का।
हुँ।
लेकिन देखिए जब किस्मत खराब होती तो क्या हो रहा है, जंगल जंगल बट अर्जुन महाधनुर्धारी, मतलब आंख पे निशाना लगा दे, इतना अचूक निशानेबाज, मतलब वो भटक रहे हैं जंगल जंगल, ये भागी तो है, है ना। अब देखिए क्या भगवान परीक्षित को गर्भ में बचा लिए ब्रह्मास्त्र से, तो अभिमन्यु को नहीं बचा सकते थे क्या? तो भाई भाग्य ही फलित होता है कुंती, कहते हैं ना, भाग्य सर्वत्र फलित नाचा विद्या, विद्या भी काम में नहीं आती फिर, ना पौरुष काम में आता है, आपका भाग्य ही फलित होता है। तो हम जीवन में जो भी कुछ प्राप्त करते हैं, कोई राजा के घर में पैदा होता है, कोई भिखारी के घर में, है, वो कौन सा पुरुषार्थ किया कि भाई वो एसी में सो रहा है, हम कौन सा ऐसा पाप करे जन्म के समय की झोपड़ी में पैदा हो गए।
<laughs>
कोई झोपड़ी में पैदा हो रहा, कोई महलों में पैदा हो रहा। देखिए नेचर में भी समानता नहीं है। जब नेचर में आपको देखिए कहीं भी कोई चीज़ समान नहीं है। एक इंसान दूसरे इंसान, हम तो लग रहे हैं दोनों इंसान, लेकिन हमारे फिंगरप्रिंट्स अलग हैं, हमारी आँख की पुतली अलग है, हमारे टंग अलग है, हमारी लैंग्वेज अलग है, हमारी हैंडराइटिंग अलग है, हमारा कलर अलग है, हमारा ब्लड ग्रुप अलग है।
हम्म। हम्म।
भाई हम इंसान हो के इतनी विविधता है।
हम्म।
आप प्रकृति में बहुत विविधता है, एको हम द्वितीयो नास्ति, इस तरीके से है। एक ही वो एक ही ईश्वर है, दूसरा नहीं है।
हम्म।
और वो एक ही ईश्वर अनेक रूपों में है, एको हम द्वितीयो नास्ति, वो एक ही ईश्वर है, दूसरा नहीं है, लेकिन वो अनेक रूपों में है। जैसे अनंत रहित सकल रस भोगी, बिनु वाणी बकता बड़ जोगी, है ना। वो एक ही ईश्वर अनंत रूपों में फैला हुआ अनेक मुंहों से अनेक रसों का स्वादन करता है। जैसे मान लीजिए अब अनंत कैसे, भाई कुत्ता भी तो बना हुआ है, कौवा भी तो बना हुआ है, गाय भी तो बना हुआ है, चींटी भी तो वही ईश्वर बना हुआ है, मैं भी तो वही ईश्वर का एक अंश हूँ, पेड़ भी बना हुआ है। तो ये एक एक ही ईश्वर, देखिए कहीं मीट अनेक मुंहों से अनेक रसों का स्वादन कर रहा है। हिरण जो है घास खा रही है और शेर हिरण को ही खा रहा है,
हम्म।
और बहेलिया शेर को भी मार रहा है। ठीक है, तो एक सिस्टम के तहत चीजें चल रही हैं और ये दोनों मर गए तो गिद्ध खा रहे हैं। है।
हम्म।
अब देखिए प्रकृति में एक सिस्टम होगा और सारी चीजें एक सिस्टम से चलती हैं। सब चीजें आपको बता दें, हम लोग प्रेडिक्शन क्यों करते हैं कि भाई तुम इतने सालों में ये दुर्घटना घट जाएगी, एग्जैक्ट पता नहीं होता।
हम्म।
एग्जैक्ट कोई भी व्यक्ति किसी का एग्जैक्ट प्रेडिक्शन नहीं कर सकता। मैं आपको बताऊं, वो अगर एग्जैक्ट प्रेडिक्शन कर रहा तो सिर्फ दो लोगों के पास पावर है ऐसा करने की।
हम्म।
शास्त्रों में कैसे कहा गया है, कोई भी व्यक्ति किसी का भविष्य वही व्यक्ति बता सकता है जो इतना डीप मेडिटेशन किया हो कि कम से कम आठ वर्षों कर चुका हो, या तो उसने बारह वर्ष तक तपस्या की होगी, तब किया होगा।
अच्छा।
तब का मतलब तपस्या किसी भी देवता की, तो उससे प्रसन्न करके वो वर ले ले, ठीक है।
हम्म। हम्म। जि- जिसको सिद्धि इद्धि बोलते हैं।
हाँ, उसको तपस्या करने का बड़ा नियम है, माने दिन में आप एक बार भोजन करेंगे, बारह साल तक आप वो नहीं पहन रहे हैं, खड़ाऊ नहीं पहन रहे हैं, बारह साल तक आप तप करेंगे, बारह साल तक आप झूठ ना बोलें, बारह साल तक, बारह साल का व्रत समझ लीजिए, ज़मीन पे सो रहे हैं, झूठ नहीं बोल रहे हैं, कंटिन्यू चैटिंग कर रहे हैं उस मंत्र का, तो वो चैटिंग करते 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 आपकी एनर्जी इतनी एकाकार हो जाएगी कि वो आप जो सोचेंगे वो चीज़ घटित होने लगे। किसी का भी फ्यूचर भूत भविष्य देख सकते हैं, तो बहुत हाई लेवल की चीज़ें हैं। कलयुग में ऐसी चीज़ें मिलना मुश्किल है।
हुँ।
कोई आपको त्रिकालज्ञ मिल जाए, ऐसा नहीं कि भारत वीरों से खाली है, कि यहाँ बहुत विविधता है भारत में, और इतनी विविधता दुनिया के कहीं किसी भी देश में नहीं मिलेगी शायद।
हाँ।
आप भारत में ऐसी भी ऐसी भी लोग मिल जाएँगे आपको कि पति गया है ग्राहक ढूँढने पत्नी के लिए, सच्चाई बता रहा हूँ आपको।
<laughs>
और ऐसे ही ऐसा भी ऐसे भी लोग मिल जाएँगे कि कोई उनकी स्त्रियों को आँख उठा के देख ले तो आँख निकाल लें, कोई उनकी स्त्री को हाथ लगा दे तो पूरे समाज को खत्म कर दें। मतलब वो समाज स्त्रियों के लिए मर सकता है। और एक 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 इसी इसी देश में ऐसा भी हो सकता है कि वो पैसे के लिए मर रहा है, एक एक व्यक्ति स्त्री के सम्मान के लिए मर रहा है।
हुँ।
तो इतनी विविधता है इस देश में। पहली बात आपको समझना पड़ेगा, बहुत विविधतापूर्ण देश है ये।
तो आज के लिए समाप्त करें? चलिए, नमस्कार। <laughs>